प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के Beneficiary Status में किसानों को एक नई समस्या का अभी सामना करना पड़ रहा है। ये समस्या अभी किसानों को आना शुरू हुई है। चलिए इस समस्या का सुधार क्या है, इसमें किसान को पैसा किस तरह से मिलेगा, चलिए आपको बताने की कोशिश करते हैं और इसका मतलब क्या है, ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, ये जानना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर किसान का Beneficiary Status ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर Beneficiary Status चेक करने के लिए मोबाइल नंबर या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर की जरूरत पड़ती है। तो किसान के पास जो भी उपलब्ध है वो डाल लीजिए, कैप्चा कोड डाल लीजिए, गेट डाटा पर क्लिक कर लीजिए। स्टेटस हमने ओपन कर लिया है। यहाँ पर देख सकते हैं किसान का डेमो ऑथेंटिकेशन सक्सेस है, यानी डिटेल सही है। ई के वाई सी भी कर लिया किसान ने, एलिजिबिलिटी भी है, पेमेंट मोड इनका अब आधार हो चुका है। पेमेंट मोड अभी आधार हुआ है, पहले इनका अकाउंट था, क्योंकि अभी तक इनके अकाउंट नंबर IFSC code डटे भी नहीं है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं PFMS रिस्पॉन्स डेट सत्रह एक दो हज़ार तेईस दिखा रहा है, यानी कल के दिन ही इनका एक्सेप्ट हुआ था। पहले इनका पेमेंट मोड अकाउंट था, अकाउंट पर एक्सेप्ट था, लेकिन अब इनका आधार बेस पर एक्सेप्ट हो चुका है। और लैंड सीडिंग भी इनका ये साइन है, डिटेल बिल्कुल सही है, कोई भी दिक्कत किसान के फॉर्म में नहीं है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आते हो तो किसान को अभी तक चार किस्त का पैसा मिला है। पाँचवीं किस्त में यहाँ पर RFT signed by state लिखा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यानी PM kisan योजना का पैसा किसान को इंतज़ार है कि मुझे कब मिलेगा कब मिलेगा, लेकिन अब प्रॉब्लम आ चुकी है। लास्ट इंस्टॉलमेंट इनको मिला है 2020 में, अभी तक इनको आगे पैसा नहीं मिला है, बंद हो चुका है पैसा मिलना। और नीचे की तरफ प्रॉब्लम यहाँ पर आप देख सकते हैं, Beneficiary status rejected by PFMS bank ये लिखा रहा है। मैं आपको जानकारी बता दूं, अभी जो इनका एक्सेप्ट हुआ है सत्रह एक दो हज़ार तेईस को, ये आधार मोड पर एक्सेप्ट हुआ है। पहले अकाउंट मोड पर दिखा रहा था, उस समय रिजेक्टेड था, लेकिन अब जैसे ही पेमेंट मोड आधार हुआ उस समय एक्सेप्ट हो चुका है, क्योंकि इनके बैंक खाते में पहले से आधार लिंक था, कोई भी समस्या नहीं आई। लेकिन पहले यहाँ पर अकाउंट मोड था, उस समय इनका डुप्लीकेट का रीज़न आ रहा था, इस वजह से यहाँ पर इनका रिजेक्ट दिखा रहा था। इनके जो IFSC code account number है वो कोई डाटा मैच कर रही थी, जिसकी वजह से डुप्लीकेट का एरर आ रहा था। और अब इनका आधार मोड करते हैं, इनका जो आधार बैंक खाते में लिंक था तो इनका एक्सेप्ट हो चुका है और अब कल के दिन ही इनका एक्सेप्ट हुआ है। तो ये प्रॉब्लम यहाँ पर आप देख सकते हैं, beneficiary rejected by PFMS bank, यानी PFMS बैंक किसान का है वो Beneficiary Status को रिजेक्ट कर रहा है। रिजेक्ट पहले कर रहा था, लेकिन अब कल से इनका एक्सेप्ट हो चुका था। अब ये एरर है किसान को अभी आया, किसान का कहना है कि एरर मुझे क्यों आया है। तो मैं आपको बता दूं, ये जो RFT का मतलब होता है रिक्वेस्ट फंड ट्रांसफ़र, यानी पैसे ऑर्डर करने में जो समस्या आ रही है वो आपका PFMS बैंक रिजेक्ट करने की वजह से आ रही है। तो इसमें किसान को कोई भी काम नहीं करना है, किसान के बैंक खाते में आधार लिंक है, PFMS बैंक एक्सेप्ट है, तो जो रिजेक्टेड वाली प्रॉब्लम है वो अब सॉल्व हो चुकी है। अब किसान को कुछ भी नहीं करना है, अब सिर्फ इंतज़ार करना होगा। जो रिजेक्टेड प्रॉब्लम है वो आधार बेस पर अब यहाँ तो सॉल्व हो चुकी है, लेकिन अब जो नीचे आई है ये भी धीरे धीरे सॉल्व हो जाएगी, इसमें कुछ समय लगेगा। RFT के बाद फंड ट्रांसफर करना होता है, लेकिन फंड ट्रांसफर नहीं हो पा रहा था क्योंकि इनका PFMS बैंक रिजेक्टेड था। अब ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है, तो धीरे धीरे ये जो प्रॉब्लम नीचे दिखा रहा है ये भी सॉल्व हो जाएगी। इसमें किसान को सिर्फ जो PFMS बैंक का स्टेटस है ये ऊपर वाला एक्सेप्ट करवाना है। जैसा कि इस किसान का एक्सेप्ट कल हो चुका है, तो अभी नीचे वाली प्रॉब्लम है, यहाँ पर जो रिजेक्टेड दिखा रहा है PFMS बैंक, ये भी सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि ये पहले रिजेक्ट था, इस वजह से यहाँ पर ये RFT में रुका हुआ था और इनको पैसा मिलना भी अब शुरू हो जाएगा। किसान को सिर्फ इंतजार करना होगा। यही इसका सुधार है, इसका यही मतलब है। उम्मीद करता हूँ जानकारी जरूर अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। धन्यवाद।